जो चीजें वो पिर आदमी कहता है छोड़ो यार इतनी दो तीन दफ़ा हमारे वो क्या दिए लेकिन उसको अपने उपर कॉन्फिडेंस था मैंने कहा था ने कि अपनी इनर जो है वो अले कुम नमस्ते से स्ट्रिय का अवीद करता हूं ठीक हों के खुश होंगे दिस्टों जहां रहे खुश रहे माबाप का है दिए माबाप पे तो सभी को चाहिए मैं हो तारिक मेरे साथ मुझूद है और फॉर्ट बाइफरत नेक तमना और नेक वाइशात के साथ के हमारा जहां कहीं है जल्द से हमारे चैनल को लाइक कमेंट सब्सक्राइब करना नहीं भूलेगा बेल का एक उनको जरूर प्रैस किजिए का ताकि न्यू आने वाली वीडियो आप तक पहुंशती रहे तो चलते हैं वीडियो के नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आपका फैक्ट भाई और आज मैं सुनाना चाहता हूँ आपको एक गाना हाँ भाई हमी हैं इस बहतरीन सिंगर के रेलेडी शो से बाहर होने का कारण हमी तो हैं वरना भला इतने अच्छे सिंगर को कोई कैसे किसी शो से बाहर कर सकता है समझ गए न किसकी बाद हो रही है शो से बाहर करने से एक ऐसा रैपर याद आ रहा है जिसने रिजिक्शन के बाद भी उमीद नहीं छोड़ी और जैसे तैसे यूट्यूब पर अपनी रैपिंग वीडियो अपलोड की और फिर उसकी एक वीडियो को छोड़ किसी पर कोई व्यू नहीं आया लेकिन सक्सेस में इस सिंगर को कोई मात नहीं दे सकता जिसने जिस शो से बाहर होने का रास्ता देखा था आज उसी शो को बैट कर जज़ कर रही है आपका अंदाजा एकदम सही है आज हमारे वीडियो में सिंगर्स की ही बात करेंगे विकाज आज के वीडियो का टाइटल है Singers Who Got Rejected In Their Auditions नमबर वान एमी बे बंटाई नाम कमाने के लिए यूट्यूपर मार्च 2014 में रिलीज किया अपना पहला रैप और बंटाई लेकिन इस वीडियो के बाद किसी भी वीडियो पर नहीं मिला था कोई भी वीव हालांकि इस रैपर ने यूट्यूपर कोशिश करने से पहले दिया था शोव India's Got Talent में Audition लेकिन वहाँ उन्हें फेस करना पड़ा rejection आप तो पहचान गए ना कि मैं किसकी बाद कर रहा हूँ एमी बे बंटाई जिनका असली नाम है शारुक शेक उन्होंने हॉलिवूट रैपर Eminem से inspiration लेते हुए अपना पहला रैप English language में लिखा था लेकिन पिता ने सलादी रैप्स को उस language में लिखने की जो सभी लोग समा सकें पर 2014 में अपनी वीडियो यूट्यूब पर अपलोड करने के बाद Eminemay को फेम के लिए तीन साल तक इंतिजार करना पड़ा था और तीन साल बाद उन्हें जैसा फेम मिला उसकी उन्होंने कभी कलपना भी नहीं की होगी वलब हुआ ये था कि एक इंटर्व्यू में रैपर रफ्तार ने Eminemay के पैसे नहीं कमाने की बात बोली थी जिसका जवाब देते हुए Eminemay ने अपने चैनल इस ट्रैक ने काफी कॉंट्रवर्सी क्रियेट की और इस कॉंट्रवर्सी का फाइदा Eminemay को कुछ ऐसे हुआ कि एक ही दिन में उनके यूट्यूब चैनल पर रिकॉर्ड ब्रेकिंग पाँच लाग से भी ज़ादा सब्सक्राइबर्स हो गए एक रैप सॉंग और पाँच लाग सब्सक्राइबर्स और अब Eminemay इतने सक्सेस्फुल हो गए कि बॉली वुड मुवी गली बॉय में भी उनका रैप सॉंग तो आपने सुनाई होगा इसके साथ ही रेडियो सिटी फ्रीडम से एमिवे को बेस्ट हिप हॉप आर्टिस्ट का टाइटल लगाता तीन सालों तक मिला है नमबर टू विशाल मिश्रा बॉली वुड के आज के टाइम के एक एक ऐसे यंगेस म्यूजिक कंपोजर और सिंगर जिनने कभी रियालिटी शो से बाहर फैंक दिया गया था और वो भी एक नहीं दो बार साई सुन रहे हैं आप दो दो बार शो से बाहर और इस सिंगर कॉम्पोजर ने नाम कमाने के लिए इंडियन आइडल सीजन 4 में पहली बार आऊडिशन Дिया लेकिन उन्हें रिजेक कर दिया गया फिर उसके बाद उन्होंने सीजन 6 में वापस आउडिशन दिया जहां पहले राउंड में तो उनका सेलेक्शन हो गया आप मुंबई आ ले ओ लेकिन दूसरे राउंड में पहुंचने के बाद उन्हें बाहर का रास्ता दिखा दिया गया मैं बात कर रहा हूं विशाल मिश्रा की जिन्होंने एक शो से दो बार रिजेक्ट होने के बाद ना हिम्मतारी और ना हौसला तबी तो पूरे जोश के साथ उन्होंने फिर से डीडी नेशनल के रियल्डी शो भारत की शान सिंगिंग स्टार में हिस्सा लिया और फानली शो के विनर का टाइटल अपने नाम किया और अगर बात ब्रेक की करें तो वहसे तो विशाल मिश्रा को उनका पहला ब्रेक करीब करीब सिंगल के ट्रैक में ऐसा कंपोजर मिल गया था लेकिन composer से जादा singer को याद रखते हैं और ये बात विशाल अच्छी तरह से जानते थे तब ही तो उन्होंने सही मौके का इंतिसार किया और कई movies के लिए composition करते रहे लेकिन फिर उन्हें film कभीर सिंग के hit song को गाने का मौका बिला जिसके बाद वो इतने famous हुए कि हर कोई विशाल मिश्रा को सुनना पसंद करता है आपको शायद ये जहान का शौक लगेगा कि पिछले साल COVID-19 के वक्त popular हुए song का composition भी विशाल मिश्रा ने अक्षे कुमार और जै की बागनानी के कहने पर किया था और उसी फिल्म का एक और hit song हम सभी की जुआँ पर आज तक है लेकिन क्या आप जानते हैं कि इस गाने के singer के साथ भी कुछ ऐसा हुआ था जैसा हमने कई singer के साथ कोते सुना है Indian Idol के season 2 के top 10 में आने के बाद भी मोनाली ठाकर को audience ने कम वोर्ट स्टे का शो से बाहर का रास्ता दिखा दिया लेकिन इतने बड़े शो से eliminate होने के बाद भी अपनी singing के दम पर मोनाली ने national award अपने नाम किया और उन्हें यह award मिला था उनके अब तक के सबसे best song मोह मोह के दागे के लिए ऐसे देखा जाये तो मोनाली का बॉलिवुड डेव्यू जाने मन में ही हो गया था लेकिन उनको असली पहचान दिलवाई music director प्रीतम चकरवर्ती ने प्रीतम ने मोनाली को film race में दो गाने गाने का मौका दिया और वो दोनों ही गाने चार्ट बस्टर्स बन गए आज मोनाली बॉलिवुड और बांगला फिल्म इंडस्ट्री में एक जाना वाना चेरा बन गई है जिनके गानों को सबी लोग पसंद करते हैं वैसे आप जानते हैं मोनाली सिंगर होने के साथ साथ एक train dancer और actress भी है वैलिटी शो इंडियन आइडल के सीजन फाइब में अपने सपनों को पूरा करने के लिए पहले दिया audition फिर हुआ selection लेकिन फिर कम वोड की वज़े से शो को कहना पड़ा अलविदा लेकिन फिर इसके बाद नेहा की किसमत का ताला कुछ यूँ खुला कि वो उसी शो में जज़ बनकर अब लोगों को करती है रजे घर की जरुवत को पूरा करने के लिए शगरातों में गाना गाने वाली नेहा ककर ने कम समय में शून से सौ का सफरताय किया है और कुछ ऐसा किया है कि लोग अब इसकी मिसाले देते हैं अपनी बहन सोनु ककर से म्यूजिक में ट्रेनिंग लेते हुए नेहा ने कई सारे गानों में अपने वोकल्स दिये थे इसके बाद उन्होंने फिल्म मीरा बाई नॉट आउट में बता और कोरस सिंगर डेब्यू किया था लेकिन इतनी मेहनत के बाद भी उन्हें अपनी पहचान नहीं मिल रही थी पर फिर साल 2012 में आई फिल्म कॉक्टेल जिसके सबसे हिट डांस नंबर सेकेंड हैंड जवानी ने नेहा की किसमत का दरवादा गोला इस गाने के बाद नेहा ने कई फेमस पार्टी सॉंग्स जैसे सनी सनी, लंडन ठुमका, मैं तेरा बॉइफरेंड की बीट पर लोगों को नचाया और अब नेहा की सेक्सेस स्टोरी ने अपना इतिहास भी लिखना शिरू कर दिया है तब ही तो उनका नाम इंडिया फोप्स के टॉप हंड्रेड डिजिटल स्टार में दो बार शामिल हो चुका है ये गुर्बानी हम सबने कहीं ना कहीं इसी आवाज में सुनी है लेकिन इस गुर्बानी को जिसने गाया है उसके बारे में बहुत कम लोग जानते है इतनी मीठी आवाज होने के बाव्यूद असीस को और इंडियन आडल के सीजन सिक्स में आडिशन राउंड से बाहर हो गई थी पांच साल की कम उम्र से सिंगिंग करने वाली असीस को म्यूजिक इंडिस्टी का सपना उनके पापा ने दिखाय था और उनकी गुर्वानी का वर्जन पूरे इंडिया में इतना पॉपलर हुआ कि उन्हें हर इवेंट्स में उसके लिए बुक किया जाने लगा गुर्वानी से अपने करियर की शुरुआत करना असीस के लिए काफी फायदे मन साबित हुआ तबी तो हार ना मान कर आगे बढ़ते हुए उन्होंने पंजाबी रियलिटी शो आवाज पंजाबदी में पाटिस्पेट किया जिसके बाद उनका कॉन्फिडेंस बढ़ा और वो अपने सपनों को पूरा करने के लिए पानी पच्छोड मुंबई आ गए और सपनों की नगरी मुंबई में उन्हें सलीम मर्चंट की मदद से अपना पहला सौंग रिकॉर्ड करने का मौका तमंचे मुवी में मिला और वो अपने गाने से लोगों के बीच फेमस हुई जिसने उन्हें लोगों का चहिता बना दिया बस फिर क्या था इस गाने के हिट होते ही उन्हें अवार्ट्स और काम दोनों मिलने लगे अपनी हिस्टाइल और अपनी स्माइल से लड़कियों का दिल जीतने वाले सिंगर जिनका कंपरिजन अक्सर आतिव असलम और अरजी सिंग से किया जाता है उन्हें अपने पहले आडिशन के वग शो के जज सोनो निगम से मिला था रिजेक्शन नई जमझे? मैं बात कर रहा हूं जिविन नौटियाल की जिन्होंने रियल्डी शो एकस फेक्टर के लिए आडिशन तो दिया था लेकिन सोनो निगम ने उन्हें रिजेक्ट कर दिया था जिसकी वज़े से उन्हें टॉप 25 से बाहर होना पड़ा था इस एक रिजेक्शन ने आज की फेमस सिंगर को एक जमाने में गानों के स्क्रेचेज गाने के लिए मजबूर कर दिया था लेकिन बाईो कहा जाता है ना जहां चाव वहीं रा है इसी सोच के साथ जुबिन अपने हर स्क्रेच को ऐसे गाते थे मानो जैसे वो गाने का ओरिजिनल वर्जन हो ऐसे ही एक दिन जुबिन ने फिल्म शौकीन का तेरी महर्वानी का स्क्रेच वर्जन गाया था जिसे जब फिल्म के लीड अक्षे कुमार ने सुना तो वो इसके इतने दीवाने हो गए कि उन्होंने स्क्रैच गाने वाले जूबिन से ही गाने का ओरिजिनल वर्जन रिकॉर्ड करवाया और वो भी बिल्कुल स्क्रैच वर्जन जैसा यानि बिना किसी चेंज के उस साल जूबिन का तेरी महरबानी और फिल्म सोनाली केबिल का दोनों चाटबस्टर्स में टॉप पर थे बस फिर क्या था एक के बाद एक गाने जूबिन गाते गए और लोगों के दिल पर च्छाते गए वैसे मैं बता दूँ जूबिन सिंगिंग के अलावा म्यूजिक, इंस्ट्रुमेंट्स जैसे गिटार, ड्रम और हार्मोनियम भी बजाते हैं अब बात करते हैं एक ऐसे सिंगर की जिसे शायद ही कोई नहीं पसंद करता हो लेकिन ठहरो, शायद वो हम ही तो हैं, जो उसे एक जमाने में पसंद नहीं करते थे तबी तो हमने उसे टॉप फाइब में शामिल होने का मौका नहीं दिया अब भी नहीं समझे, किसकी बात हो रही है अरे मैं बात कर रहा हूँ, 2005 में सोनी टीवी पर आने वाले शो फेम गुरुकुल के कंटस्टेंट अरजिस सिंग की जिसे कम वोट के चलते टॉप फाइव से बाहर होना पड़ा था हाला कि शो में अरजित के आवाज को शो के जजज शंकर महादेवन और संजरीला बंसाली दोनों को काफी अच्छी लगी थी इसलिए दोनों ने एक एक करके उने ब्रेक देने की कोशिश की जहां अरजित को सबसे पहले ब्रेक शंकर महादेवन ने अपने अलबम हाई स्कूल म्यूजिकल टू के गाने आजा नचले में दिया लेकिन शायद उनकी किसमत का चमकने का समय अभी नहीं आया था तबी तो ये अलबम बुरी तरह पिट गया जिसके बाद बारी आई संजरीला बंसाली की जिन्नोंने रनवीर कपूर और सोनम कपूर की डेविव मूवी में अरजित की आवास को पहचान देनी चाही पर जब नसीम में हो कदू तो कैसे मिलेगा लड़ू इसलिए तो इतने ब और आपको ये भी बता दू कि अरजित को बॉलिवूर्ड इंडस्ट्री में असल पहचान साल 2013 में आई फिल्म आशिकी टू के तुम ही हो और चाहू मैं या नागराय फेलिवर के बाद अरजित आज इंडस्ट्री के हाईस पेड़ सिंगर्स में से एक है कई अनगिनत अवार्ड के साथ वो अब इतने फेमस हो गए हैं कि 2020 में स्पॉटिवाई ने अरजित सिंग को मोस्ट स्ट्रीमड इंडियन आर्टिस्ट का टाइटल दिया था इन सारे सिंगर्स की कहानी इनकी आवाज की तरह ही काफी मेमरेविल है, काफी यादगार है तबी तो ये आज दोगों के दिलों पर राज कर रहे हैं, पहले रिजेक्शन, फिर सिलेक्शन और अब ये सबी लोग अवार्ड विनिंग पफॉर्मेंस दे रहे हैं तो फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ, जैहेंड तो ये हैं कभी रिजेक्शन, नेहा ककड़ कभी रिजेक्शन हुई थी, मतलब तो तो क्या इनकी वो उस टेम पे वो आवाज नहीं थी है तो ये मतलब आवक्यस अथा ये लोगों अपने आपको निखा रहे हैं क्या हो सकता, क्या ज़िजए हो सक्की है? मताब उस तब हुए रिजएक्ट वेटों तो दायर सी बाते जो बड़े-ड़े जज लोते है सोनो निगम थे आजो भी थे पराखान दे क्या वाकिए उस तब पे इन के अंदर इतना दम नहीं था इतना खुरूम नहीं थे आपको संदीप जी की बात यादे रिजेक्शन ही बंदे को कामयाब बनाता है जितनी बार आप रिजेक्शन आपको होगे आप उतने ही मजबूत बनेंगे उतने ही कामयाबी हासिल करेंगे तो ने अगकर कितनी दफ़ा दो दफ़ा रिजेक्शन हुई है लेकिन कितनी बड़ कितनी बड़ी सिंगर है आज इंडिया में देखा जाए तो बहुत ज्यादा फेमस है इसी तरह अभी जीत अभी जीत ना में ना अर्जित सेंग वो भी बहुत हिट हैं पाकिस्तान किया इंडिया का पता नहीं कहां कहां वो हिट हैं उनको भी रिजेक्शन का सामना करना जो हम जरूरका में अब इनसान बनेंगी तो इसमें से कौन ऐसा है जो आपको ज्यादा मोस्ट फैबलिट है अर्जित की आवाज बहुत अच्छी है यह तो नहा कटकड की भी बहुत क्यारी आवाज है मैं वैसे ज्यादार आवाजों में पहचान नहीं पाता हूं लेकिन बाही दुनिया ककड़ें रहा है जाती है अलग से ही अलग से ही जार वाज इनकी आवाज में जो एक खनक सी है अना अगता चल जाता है और दूसरा चीज यह के बाग की मतलब इसम को हिम्मत नहीं हाने चाहिए और जैसे वह रैप में वह तने इतने इतना बड़ा नाम हो त पर आने के बाद कुछ चीज ने किसमत के उपर भी लग लग वे हर दुनिया में हर किसम के उपीनियन मौजूद है तो कि जब चीज देखें जब आज इनका और रूज देखतें तो पता जलते हैं यह कैसे हुआ कि उस टेम पे जो है वो रिजेक्ट हुए थे तो यह तमाम पर जाहिर करती है कि उस टेम इनका वजह से बता रहे थे कि उस टेम इनका सुतारा औरूज पर जाने का वक्त नहीं हुआ था कि वह पहली डफा गय तो उने के बाद यह दूसरे तो यह असल में चीज ने होती है और दूसरे यह कि जब एक आदमी जो ठान ले और उसके अं मेरे अंदर इतनी स्किल है और मैं यह कर सकता हूं जैसे यह वाली बाते हैं कि इनके अंदर यह जैसे अर्जी सिंग है या निया कहकर रहे या जो भी नहीं मसलिए कि जो चीजें हैं वो पिर आदमी कहता है थोड़ो यार इतनी दो तीन दफार हमारे लेकिन उसको अपने उ शुचैनल करते हैं कि अपने अपने बुड़े को तोड़ा है और जैसे बुले आप बॉड़ी बीडिंग करते हैं यहां बी अंदर मुसल्स बन्ते हैं तो उन स्मस्सेल्स की मज़य से अपको चन्रोल थेख जार्व सो यहां गलों पर उन्हंको हम आपको अप साथने हैं sticking करूदी है Well they Guora Hong Kong के पाटे पीटा हाथ बॉठी है अगर अगे ़ौकिल की साथ हे आपके उसमें हैं तो आम बहुत कुछ सकते हम लगना आपको बड़ा एक्सराइस करने करते हैं हम इनकी आवाजे सुनते हैं लेकिन इनके पीछे इनकी चितनी महनत होती है कितना स्ट्रगल होता है और घरवाले उस दो रहांच भी स्ट्रगल कर रहे हैं तो उटे कितना डीग्रेड भी करता है तो बहुत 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 बढ़ दस फीडियो दिए तो बहुत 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 आप से मुला कातो दी जब तक के लिए